हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब फिट एंड फाइन होंगे, क्योंकि अभी मौसम थोड़ा सही नहीं चल रहा है, सबको कोल्ड एंड फीवर आ रहा है। मुझे, मेरी भी तबीयत थोड़ी नासाज है, बट मैं अच्छा महसूस कर रही हूँ। और मैं गई हूँ मार्केट। मार्केट घूमना किसे पसंद नहीं है, स्पेशली लेडीज़ को, वो कोई सा भी मार्केट हो। और ये सामने एक छोटी सी चिप्स उप्स की, निमकी उमकी, खजूर वजूर खास्ता की दुकान है, बहुत अच्छी है। ये उत्तम नगर ईस्ट में है, दिल्ली में है। और मेरे हस्बैंड को रास्ता थोड़ा सा गली में ले गए थे, तो उसके वजह से ये मुझे छोटी छोटी शॉप सब दिखी जहाँ काफ़ी सस्ते में सामान मिल रहे थे। बहुत सारे अच्छे अच्छे सामान थे। और ये यहाँ पे बहुत सारा टी शर्ट था, बहुत सारे लोअर जीन्स 200 300 के रेंज में थे। यहाँ बिक्रीज के बहुत सामान मिल रहे थे। बहुत सारे मार्केट में ऐसा भी था जहाँ पे फिफ्टी रुपीज़ के मिल रहे थे सामान, बट वो आई थिंक यूज़ किया हुआ प्रोडक्ट लग रहा था मेरे को। ये था, ओ माय गॉड, यहाँ इतने अच्छे अच्छे सस्ते सस्ते लोअर्स थे, वन हंड्रेड, एक सौ, डेढ़ सौ या टू हंड्रेड इस टाइप्स के रेंज में थे। बहुत सारे फ्रॉक्स थे, पार्टी वेयर, नॉर्मल घर पे पहनने को बहुत सारे, और सब बहुत अच्छे प्राइस में, three hundred four. But bargaining करने आना चाहिए। लेडीज़ तो टूट पड़ी थी ज्वेलरीज के आइटम पे, सलवार सूट थे थ्री हंड्रेड, फाइव हंड्रेड के रेंज में, कढ़ाई वाले सूट थे, साड़ियाँ थी। साड़ी का आई थिंक उन्होंने फाइव हंड्रेड या फाइव हंड्रेड फिफ्टी ऐसा कुछ बताया था। बहुत जगह फिक्स प्राइस था, जहाँ बिल्कुल ही रिक्वेस्ट करने पे वो लोग प्राइस कम नहीं कर रहे थे। और बच्चे के तो बहुत सारे प्यारे प्यारे क्यूट क्यूट से फ्रॉक थे। मुझे अपना बचपन याद आ गया था यार, क्या मैं बचपन में मम्मा फ्रॉक पहनाती थी, अब तो पहनती ही नहीं हूँ खैर। और चूड़ी बैंगल्स सब बहुत प्यारे प्यारे थे, ट्वेंटी रुपीज़ के, वन हंड्रेड, टू हंड्रेड के बैंगल्स थे। बहुत ज़्यादा रश था। और दशहरा का आई थिंक कुछ शॉपिंग वॉपिंग भी चल रहा था, जिसके वजह से बहुत ज़्यादा रश हो गया था और भी ज़्यादा लग रहा था। और मेरे को हो रहा था मतलब वीडियो बनाने में प्रॉब्लम। यहाँ पे बहुत सारे गोल्ड में ज्वेलरीज थे जो मुझे कुछ ख़ास पसंद नहीं है, मैंने देखा बट उतना मेरे को अट्रैक्टिव नहीं लगा, क्योंकि आजकल तो स्टोन्स वाले ही ज्वेलरी ज़्यादा पसंद करते लोग। सैंडल्स की थी, स्लीपर्स में थे, बैंगल्स ट्वेंटी रुपीज़ वाले भी थे जो आप रेगुलर यूज़ में, हेयर बैंड्स। थैंक गॉड मेरे साथ मेरी बेटी नहीं गई थी, नहीं तो वो हर चीज़ के लिए ज़िद करती बेनता। ये तो लगा कि पूरा दुपट्टा ओढ़ के ही खड़ा है बंदा, कैसे कैरी कर रहा था। घर पे जाता तो इसकी वाइफ या इसकी फैमिली मेम्बर इसको निकालते उस दुपट्टे के उलझन से। और यहाँ पे भी बहुत प्यारे प्यारे से हेयर बैंड्स थे, क्लिप थे। फिर दशहरा की यहाँ बहुत सारी चुनरी सब थी। मेरे को नहीं मालूम एक्चुअल में फेस्टिवल क्या था उन लोगों का, बट था। इयरिंग बड़े बड़े से बहुत सारे थे, मुझे बड़े इयरिंग्स बहुत ही पसंद है, बहुत ज़्यादा ही पसंद है। और पार्टी उटी में तो माशाल्लाह वही बहुत सबसे इम्पोर्टेंट होता है।
और यहाँ पे जीन्स का वैरायटी था बहुत ज़्यादा। ये सैटरडे मार्केट उत्तम नगर वेस्ट का था। और यहाँ कप्स, प्याली, फिर छोटे छोटे से प्लेट्स, सब बहुत वैरायटी के सामान थे। यहाँ 200 में जीन्स का, लेगिंग्स का ये सब आइटम भी था। सबसे ज़्यादा मार्केट में भीड़ थी लेडीज़ की और शॉल भी मिलने लगा था। मेरे को लगा कि ओ माय गॉड ठंडा भी आ गया, मेरे को पता भी नहीं चला इतना फास्ट ठंडा आ गया, क्योंकि जाड़े के भी छोटे छोटे फुल स्लीव्स के यहाँ पैंट बहुत बच्चे के अच्छे अच्छे डेढ़ सौ के दो दे रहे थे और बहुत कंफर्टेबल कॉटन फैब्रिक था, इसलिए कॉटन फैब्रिक ऑलवेज मतलब धमाल मचाने वाला चीज़ होता है। और ये चुन्नी थी छोटी छोटी। ये हो गया मेरा सैटरडे ख़त्म, मॉर्निंग संडे, जिसमें मैं थी थकी थोड़ी थोड़ी सी, तबीयत भी नासाज थी और मेरे हस्बैंड ने बोला चाय से ही काम चला लेते हैं। फिर हमने चाय ब्रेड लिया। उसके बाद मैं वीकली या टेन डेज़ का मसाला रेडी, लहसुन वहसुन पीस लेती हूँ एक साथ, और लहसुन पीसती हूँ तो उसमें अदरक, मिर्ची, हरी मिर्च सब एक ही साथ पीस लेती हूँ, ताकि लाल मिर्ची थोड़ा सेहत के लिए भी अच्छा नहीं होता है, विटामिन सी भी होता है हरी मिर्च में, तो वो। और फिर चटनी मैंने रेडी किया, फिर दाल फुलाया था तो दाल भी पीस के रख दिया। दो एक दो दिन चल जाता है इसलिए दाल। लहसुन पेस्ट, उसके बाद फिर से आपको प्याज हो गया, उसको भी मैंने रेडी कर लिया था पीस के। ये सब आपको वीकली या टेन डेज़ के लिए आप फ्रीज़ में डाल दो। धनिया की चटनी मेरी बेटी को बहुत पसंद है, इसलिए मैंने <laughs> वो भी पीस लिया। जब भी मैं मिक्सर निकालती हूँ सारे वैरायटीज़ एक बार मैं पीस के रख देती हूँ। धनिया की चटनी फॉयल पेपर से रैप कर दिया, तो एक दो दिन के बाद आप वो भी यूज़ में ईज़िली ला सकते हो। और फ्रीज़ में मैंने रख दिया। और ये मैंने फ़्लिपकार्ट से लिया था, इसका कवर डेढ़ सौ में दिया था, वन सिक्सटी में, बहुत प्यारा था, ठीक था, quality wise not too good but average था, ठीक था। स्पेशली मेरे फ्रिज से ये मैच कर रहा था, इसलिए मैंने, धूप थी, मैंने कपड़ा भी डाला हुआ था ड्रेस बच्चे का, और फिर मैंने कोफ्ता बनाया, चिकन कोफ्ता, और कपड़ा फिर फुला दिया। संडे का रूटीन बहुत ही बिजी होता है। उसके बाद धूप से कपड़े सब सूख गए थे, बहुत तेज़ धूप थी, मैं कपड़ा लेके आई, फिर बच्चे ने मेरी हेल्प की। अपने बच्चों से थोड़ा बहुत काम लेना चाहिए ताकि उनके भी हैबिट में रहे, और वो हेल्प भी करते हैं, कुछ डिमांड करते हैं, कर देती हूँ। मेरे बेटे की तबीयत ख़राब थी, सेब काट के दिया, बट वो भी वो नहीं खा पा रहा था। मैं बेटी के साथ साथ अपने कपड़ा पूरा ऑर्गेनाइज़ की। हेल्प करना चाहिए, बात करते करते काम जल्दी ख़त्म हो जाते हैं, बच्चे भी काम करना सीख लेते हैं। यूनिफॉर्म एक जगह मैं रखती हूँ ताकि मॉर्निंग में आयरन करने में इजी रहे, और मैं स्ट्रीम आयरन करती हूँ इसलिए खड़े खड़े ही हो जाता है और इजी रहता है वो। बैठ के आयरन करने का जो प्रोसेस होता है थोड़ा सा मेरे को लगता है कि मेरे लिए लेंदी है थोड़ा।
और स्ट्रीम आयरन इजी है। ये ड्रेस अलग कर देती हूँ, बच्चे का अलग, और सब अच्छे अच्छे से मेरी बेटी ले जाके रख देगी। डिमांड के अकॉर्डिंग मैंने मैगी बनाया। ये सारे मैगी खाए। दोनों बच्चे, फिर बेटी ने मेरा अपना सारा कॉपी ऑर्गेनाइज़ किया। सेकेंड टर्म का एग्ज़ाम हुआ था, उसकी रफ़ कॉपी थी बिकॉज़ के चेंज करते हैं ये लोग स्कूल वाले। सेकेंड टर्म के एग्ज़ाम के बाद नए कॉपी फिर मतलब बोलते हैं लेने को तो वो सब इसने रफ़ के लिए अलग ही ऑर्गेनाइज़ करके रखा। मैं भी अपने बेटी से थोड़ा बहुत काम लेती हूँ ताकि अच्छा रहे। नमाज़ पढ़ा, नहाया धोया, फ्रेश होने के बाद मैं दोपहर हो गया था तो फिर खाना लगाई, कोफ्ता बनाया था, दाल चावल पापड़ चटनी तो ये सब हम लोग खाना खाएँ। खाना खाने के बाद, खाना जब भी मैं निकालती हूँ स्पेशली तो मेरे बच्चे या हस्बैंड लगाने में मेरी हेल्प कर देते हैं थोड़ा बहुत। फिर उसके बाद शाम हो गई थी, थकी हुई थी। शाम में आया पानी और पानी आने के बाद फिर मेरे को सब पानी भरना पड़ा। पानी प्लांट में भी डालना पड़ा। मेरा छोटा सा गार्डन एरिया है जहाँ पे मैं थोड़े थोड़े से तुलसी उलसी फ्लावर्स कुछ कुछ प्लांट लगाई हुई हूँ और वो प्लांट मेरे को अच्छे लगते हैं प्लांट एक्चुअली। ये तो नहीं पता कि मतलब ज़्यादा मतलब ज़्यादा भी नहीं रखना पसंद करती हूँ क्योंकि गंदगी भी फैलते हैं, इसलिए थोड़ा सा कम ही रखती हूँ। बट मेरे को प्लांट अच्छे लगते हैं, ऑक्सीजन के पॉइंट ऑफ़ व्यू से भी ऐसे फ्रेशनेस फील भी होता है। और मैंने फिर फ़िल्टर साफ़ किया था थोड़ा तो उसमें भी मैं पानी ख़त्म हो गया था तो फिर मैं फ़िल्टर फुल की और फ़िल्टर फुल करने के बाद काफ़ी थका हुआ महसूस कर रही थी मैं। उसके बाद फिर मैं किचन में भी एक मनी प्लांट है, बहुत प्यारा सा मनी प्लांट सुनते हैं या सबको ही जानते हैं, ऐसे एज यूजुअल सबको ही जानते होंगे कि पैसा आता है। <laughs> इस वजह से मैंने मनी प्लांट लगाया हुआ है और फ्रेश प्यारा सा लगता है। वो जो लंबा लंबा लथड़ता है ना, वो मेरे को बहुत अच्छा फीलिंग देता है। मैंने सारे के बोतल भरे और सारे को ऑर्गेनाइज़ किया। फ्रीज़ में मैं पानी नहीं डाल रही हूँ बिकॉज़ के दिल्ली का मौसम थोड़ा सही नहीं चल रहा है अभी, खांसी सर्दी फीवर सबको मतलब हो रहा है। और मैंने अपने मनी प्लांट को भी पानी दिया थोड़ा सा, और ताकि उसे भी फ्रेश महसूस हो, उसे भी प्यास लगी होगी, कभी धूप कभी छाँव, तो इसके वजह से मैंने मनी प्लांट को भी पानी दिया। और ऐसे ऐसे करते करते मेरी शाम भी हो रही थी ख़त्म, सभी काम हो चुके थे। मैंने एक स्ट्रॉन्ग टी बनाया। स्ट्रॉन्ग टी बनाने से मेरे को अच्छा फील होता है, मेरा हेडेक प्रॉब्लम बहुत रहता है। ये मैंने फ़्लिपकार्ट से बॉक्स लिया हुआ था, ये आई थिंक एट पीस का सेट था, फाइव हंड्रेड का पड़ा था ये।
लीड इसका ठीक है, रबड़ साइड से लगा हुआ है, एयर टाइट है, बट इसका स्ट्रॉन्ग नहीं है, यानी कस के बंद नहीं हो पाता है लूजली और ट्रांसपेरेंट है, इसलिए मेरे को थोड़ा सा अट्रैक्टिव लगा है, स्क्वायर शेप में था, थोड़ा डिफरेंट लगा, इसलिए मैं इसे ली थी। और ये टाइट बंद नहीं होते हैं, ये कंटेनर में वो चीज़ थोड़ा सा है। और फिर मैंने चाय में डाला इलायची। इलायची की चाय मेरे घर में सारे को नहीं पसंद, मेरे और मेरी बेटी को पसंद है, बट बेटी को देती नहीं हूँ। अगर लेती भी है बेटी तो मेरी थोड़ी सी डिप करके खा लेगी, बस उतना ही भर, पीने के लिए अलाउड नहीं है। और मेरी टी और मेरे हस्बैंड की टी रेडी हो गई।